थो भी कुल मिलाकर आचुकी एक और जैसे कि आपको पता है कि आज एक new mode आचुका है अब basically जो भी लोग इस mode को नहीं खेलना चाहता है simply आपको map पे ही जहांपे selection होता है वहाँ पे just एक event mode करके उसको tick करने का और off करने का option मिल जाएगा क्योंकि map बहुत जादा परिशान होगे तो फिलाल अब तुम यह देखो कि इस map में होता क्या है मतलब इस mode में कि एक temple होता है temple थोड़ी दरत हवा में चले जाता है और हवा में जानने के बाद उसमें क्या होता है कि जब वो हवा में जाता है तो उसके अंदर एक guardian होता है जो level 3 की loot होती है AWM, Groza, and all जितनी भी गन होती है सब की सुरक्षा कर रहता है अब जब आपको नहीं पता होना था कि आपको दुश्मन कितना जाए ताकतवर है तब तक आप उसकी तयारी करते ही नहीं हो फिलाल बात करते हैं इस gameplay की जिसमें भाई आ चुके हैं इस temple पर तो सबसे पहले temple में जो तबाही होती है वो देखो और इसकी ट्रिक भी कि आपको केवल यहीं पर उतरना है सबसे पहले हैं से गन उठाईए और अब देखिए तबाही कैसे start होती है अब जैसी मैंने इस बंदे को नौक किया अब भाई साब यह सारे बंदे जितने भी आना सब ऊपर कूद गया और ऊपर तो कोई loot मिलती है ही नहीं मतलब यह कि अब इनके साथ होने वाला scam अब बस तुम यह देखो यह सारे के सारे बंदे कैसे कैसे मरते है अब भाई इसके बाद देखो मैं ऊपर चड़ जाता हूँ क्योंकि मेरे को बंदे स्पॉर्ट नहीं हो रहे थे और अब देखिए अब यह बंदे इतनी बुरी तरीके से घिर चुके थे ना तो यह नीचे कूश सकते थे और ऊपर रह रहे थे तो भी मर रहे थे और फाइनली इसके बाद में जो मेरे पूरी एक स्कॉर्ट के किल तो मिल जाते हैं लेकिन मैंने अभी भी इतने बंदे नौक कर रहे थे तो मेरे को मतलब सही में एक तरीके सैटिफक्शन नहीं मिल रहा था बिल्कूल भी तो मैं अपने teammate को बोला है कि जल्दी से वहाँ चल और जैसे मैं यहाँ पर आता हूँ तो मैं देखता हूँ कि बंदे AK करके टप टप गर रहे हैं जैसे मानों कोई पेड़ से कोई सेब तूटके गर रहे हूँ तो मुझे पता चलिया है कि अपने teammate के पास revive होने के जा रहे हैं और इनका जो एक teammate है वो भाई साब सामने अले घर में है अब भाई साब जैसे मैंने इसको spot किया वो जल्दी से घर में घुज गया फिलाल वहाँ पर भी बहुत सारी बसर चल ले थी क्योंकि वहाँ पर भी बहुत सारे बंदे कोई थे अब एक तरीके से मतलब directly तो नहीं जा सकते तो यहाँ पर teammate को बोला पीछे से cover दे मैं थोड़ा आगे जाता हूँ उसे पहले फैंट दिया अब यह हुआ कि बंदा कौने में था तो पूरा तो नहीं मरा अब उसका भी गैंट फड़ गया और देखिए अब इसके वादे मैं आपर रश कर दिया तो भाई फैनली जो ancient temple जो था मतलब एकदम प्राचीन temple हमारा यह यहाँ पर पूरे इस पर जितने ही बंदे आयते हमने सबको मार देता अब बस देखना यह था कि यह temple हवा में कव उड़ता है और उस guardian को मतलब यह मैं सही बताओ ना यह हमारा पहला गेम था जिसमें हमारा पाला जो है न उस guardian से पड़ा था क्योंकि अब तक न हमें सही बताओ तो उसकी ताकत का अंदर थाए नहीं कि वो क्या क्या कर सकता है होता है जब तक आप गलती नहीं करोगे तो सीखोगे कैसे और फाइनली अब हम वापस temple में आये अब देखो temple में आने के बाद भी temple में ऐसा नहीं कि बहुत सारे puzzle होते है इनको आप solve कर सकते है और solve करने के साथ में आपको एक बहुत ही घजब की outfit मिलती है फिला हम जैसी से open करने आए तो पता चलता ह है कि आपको क्या लगता है कि सबस्यादा बंदे कहां पर मरें होंगे इसे randomly कुछ भी लगा दिया जो आपका मन करता है तो लूट के साथ साथ में आपने एक और शूड़ी मिलता है आप बेसिकली यार इसा ही बताऊं तो आपको सब पता ही कि यह PUBG वालों को जोले फिलाल भ जैसी मंदर उड़ चुका है तो हम लोग आ चुके हैं अंदर तो सबसे पहले जैसी मैं आप ऊपर चलता हूँ अब बेसिकली बताऊं तो पहले जो था न मेरा टीमेट पहली गुज गया और जम में यहां आया हमने यहां पर क्लिक किया और जैसी एक्टिवेट किया और अब भाई साब ना तो इसके हैड बेमानने से कुछ होता ना इसके सामें जिगल करने से कुछ फायदा है अब भाई मैं इतना लेट होगया तो मैं असुचा है कि जल्दी से फॉस्टेड किट लगा लेकिन मैं नॉक होगया तो कुल्मलाकर बात यह कि अब हमें इसकी ताकत का अंदाजा हो चुका है मतलब यह साम भी छोड़ती है एक तरीक से डाहिन टाइप है मतलब सीरिसलियर इतनी गजब की लूट के लिए इतनी खतरनाक सिक्योरिटी यह तो सही में एक पागल पने लेकिन जो भी है जब दुसमन ताकत पर होता है तो गेम खिलने का मज़ाई और अलग हो जाता है अब हमें इसकी ताकत का अंदाजा पता चल चुका था तो मैंच हमने क्या क्या तैयारिया करी है इसको मारने के लिए अब गई जब तक कि हम नीचे पहुंच रहें तो आपको एक ऐसे गेम के बारे में बताना चाहूंगा जिससे आप इसली पैसे कवा सकते हैं अगर आपको किर्किट फुटबॉल या कबड़ी जैसे गेम्स पर इं तो आपको एकाउंट में विनिंग के पैसे एड हो जाएंगे अप एक से जदा भी टीम बना सकते हैं और आपके जीतने के चांस से उनको भी बड़ा सकते हैं तो आज ही डाउनलोड कीजिए और प्लेयर्स के फॉर्म के हिसाब से अपने टीम बना लीजिए और फिर से आज चुके हैं इस एंसेंट टेंपल पर और देखते हैं कि इस बार क्या होता है क्योंकि आप लोग को पता है कि यहांपर टीम्स बहुत सारी आती है तो तबाही होनी तो पक्की है और जैसी मैं इस बार उतरता हूं तो भाई इस बार मेरे को मिल जाती है M16 यानि कि बस्ट और अब तुम यह तबहाई देखो अब भाई उतरती मैंने दो बंदों को नौक कर दिया था और मेरे साब से यहां पर जाके पूरी एक स्कॉर्ड फिनिस हो जाती है फिलाल भाई साब यह बंदा UMP45 लेके आया और जो कि मुझे नौक नहीं कर पाया लेकिन हाँ अब यह बहुत बुरी मौत मनने वाला था अब इसके बाद मेरे को गनफाइट के साउंड इधर से आते हैं तो सबसे बहले मैं यहां पर रश करता हूँ और अब देखिए जैसी इस वाले बंदे को नौक किया तो मेरे को साउंड आए कि इधर एक और बंद है और जो किया अब उस वाले कौने पर जा चुका है तो यहां पर जो एक बंदा अभी भी उपर होता है और लेकिन सबसे पहले एन भाई साब को नौक करते हैं RDX भोले को और तभी मेरे को फुट साउंड आते हैं इस उपर वाले बंदे के अब मेरे टीम मेंड यू है इसको इधर से गोली चिपकाने कोसिस करता है लेकिन भाई साब ये बंदा मानो नीचे उतर ही नहीं रहता फाइनली भाई जैसी इसको मौका मिलता है ये नीचे आ जाता है और नीचे आके ये सबसे पहले किसी भी एक गण को तलास करता है अब चांग कुछ भी कह दो इस वाले इस पर में तुमेंने मैं हग दिया लेकिन जैसी मैं यहां से नीचे जाता हूँ फाइनली भाई ये बंदा भी हां मारा जाता है अब देखिए इसके बाद मैं आपको पता है कि ये गटका के पास में यहाला टेमपल तो यहां आसपास ये बंदे उतरे तो एक दो बॉट वगर आया थे इनको हमने मार दिया और फाइनली टाइम आता है कि जब यह तो टैमपल है अब हवा में उड़ने वाला है और इस बार कि हमारी तैयारियां देखियो कि तैयारी इस बार बहुती ज़्यादा खतर ना के मैंने आपको बताया था कि पिछो प appelle देखिए यह हमारी तैयारी पैली मैंने गरेंट की पिन की ची अब पता नहीं कि गरेंट से डैमेज होता है कि लेकिन अब देखिये तब ही सुरू हो चुकी है अब इस बाद में इतना तो पता चल किया था कि अपना बचाव कैसे करना है इसलिए में को डैमेज बहुत कम मिल रहा था अब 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 यहां पर आके मेरे अब अमो खतम हो चुके थे क्योंकि मेरे जो पिक अप्शन था वो अभी डिसेवल था एंड भाई फाइनली ये मतलब फॉस्ट टाइम हमने किसी गार्डियन को मारा था और बस देखो इसके सामने ना कोई जिगल काम आता है और ना ही कोई प्रोन फायर ना ही कोई डॉप शॉट ना कुछ भी मतलब सहीं बता हूं तो पस क्या है कि जैसि वो आपकी तरफ खर वग्र हें तो आपको उस पोजिशन से हटना क्योंकि वहां pers मेरी एक गेम PUBG से जो अब Яपई-जब यह अफट आया है कि यार जब हम इसको मारते हैं गार्डियन को कम से कम हैं 10-15 तो मिरने चीए क्योंकि यार तुम खुछ सोचो इतनी सारे ammo करा हो जाती है फिलाल देखिए आपको यह बहुत सारे temple से हावा में उड़ते दिखाए दे रहोंगे अब यहाँ पर मैं सोच रहा था कि अगर में बंदे स्पॉर्ट होते हैं तो अगर मैं उनको स्नैपर से गरा पाऊं तो सही मज़ा आ जाएगा लेकिन आपको एक बात बता दूँ कि इस temple पर रहके बंदों को मारना एक तरीके से टफ हो जाता है रीजन यह है कि बहुत जादा हाइट हो जाती है और इतनी हाइट से जो blood drop होता है वो भी बढ़ जाता है मतलब कि अगर गोली exact बंदे मारोगे ना तो वो नहीं गिरेगी वो थोड़ी आगे गिर जाएगी पहले ही तो यह थोड़ा सा PUBG की जो physics है उस तरीके से काम करती है अब फाइनले देखिए यहाँ पर क्या होता है जो मेरे teammate वो नीचे कूद आता है तो जैसी वो नीचे कूद आता है तो उस पर एक team rush कर देती है अब भाई जैसी मेरे को पता चलता है कि वो खत्रे में अब देखिए यहां से मैं कैसे मोत की चलाग लगाता हूँ अब मुझे इसने बताई कि बंदे है अब जैसी उसने मेरे से कॉल मागी अब देखिए तो इस तरीके से यहां पर यह पर यह पैरा सूट आ जाता है तो मतलब यह चीज काफी कज़ब किया फिलाल मैं इन बंदों को इक्तम ट् अब यहां हो जाती ही मेरे से यह गल्ती कि उनके प्री फैर में जाके घुच जाता हूँ फिलाल अब यहां पर सागर एक खतरना क्लेश मानने वाला है और उसके बाद में आप पूछो कि सागर का भी गेमिंग चैनल है की नहीं तो भाई सब है उसके चैनल का नाम भी सागर गेमिंग है फिलाल अब तुम यह देखो सबसे पहले बंदा आया लेफ्ट से फिर इसके बाद एक राइट से एक और आने वाला राइट से जैसे हो मेरे पास हाथ लगाने के लिए आता है तो भी मतलब इसके जितने भी बंदे हो बोलते है कि भाई हमें नहीं पता तू रश कर दे बस और फानली भाई साब इस तरीके से मैं आके यहां पर बच जाता हूँ अब इसके बाद जैसे रिवाइव हुए पोचिंग की से आये तो सबसे पहले हमें यह गाड़ी दिखाए दी अब मेरी गाड़ी यहां पर ठुक जाती है इन मंदों के स्पॉर्ट करने के चक्कर में तो मैं सागर से बोलता हूँ कि अब ड्राइ भाई तुम करो मैं अब सिर्फ मतलब तुमने तो चार किल ले लिए अब हमारा भी एक दू किल होना चाहिए अब जैसे हम लोग यहां पर आते हैं इतने बंदे यहां पर प्रून हो चुके थे और अब देखिए अब हम यहां पर कवर में रुख जाते हैं इन बंदों से फाइट लेंड के लिए तब ही देखो यहां पर एक और यूएज की वाजाती है जिससे कि हम बहुत जादा कन्फ्यूज वाजाते हैं और अब तुम यह इस्प्रे देखो पहले अब आपने देखा हो कि उन बंदों को हेड एंड बॉड़ी पड़े थे मतलब लिट तो था और उसी तरीके से यहां पर एक बंदा नौक हो जाता है जैसे ही रुके हैं पर अब तुम यह बताओ तुम्हें यह वाला किलच कैसे लगा और सागर वाला किलच तो है सही में उपी था अब देखिए यहां में बंदे को इस्पॉर्ट कर रहा था मगर भाई साब यह दौनों एकदम जिंद की तरह यह मालो प्रून पड़े हुए थे अब यहां पर मेरे टीमेट में को रिवायव देता है फिलाल में को जब तक रिवायव मिलता है तब तक इनमें से एक बंदा राइट से और एक लेफ्ट से दौनों तरफ से फ्लैंक कर चुके थे लेकिन जब हाथ में ग्रॉजा हो ना तो यह गलती तो कहीं मत करो जैसी मैंने इस वाले बंदों को नौक किया पता चलिए दूसरा बंदा भी दर से ही आ रहा है और यह वाले डूओ को भी हमने आप एजली फिनिश कर दिया अगर यह स्कॉर्ड होता तो एक बार रहा हमकर दिक्कत हो सकती थी फिलाल यह दो ही लोग थो थे हम लोगों नहीं को एजली फिनिश कर दिया अब आपको पता ही हो कि जब आपकी मौत आती है तो आप चाहे यहां पर देखो हमें सामने एक यूएज दिखाए दी अब यह यहां से पीछे जाती है मतलब यह की है यहां से जा रही है तो हम लोग गाड़ी को लेके जाते हैं और तभी देखिए भाई सबकुछ इतना जल्दी में होगा कुछ नहीं पता चला कि क्या करें क्योंकि गाड़ी पहले जा रही थे अचानक मुपाग ठुक गई और चार बंदों के बीच में जब गाड़ी ठुकेगी तो इजी गाड़ी तो फटी जाएगी फिलाल यह बताओ हमने गाड़ीन क कैसे मारा और आपने क्या सीखा कि गाड़ीन को कैसे मारना क्योंकि गाड़ीन को मानना थोड़ा समस्किल है तो जल्दी से इस वीडियो को शेयर करो अपने सभी दोस्तों को एक लाइक जरू करना चैनल पनाई हो तो अभी के अभी सब्सक्राइब करो और इंस्ट्राम पर बात करने के लिए फॉलो जरू करने ना मिलता हो गली वीडियो में ख्याल रखने अपना एंड थैंक्स वर वाचिंग